नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं Live Bihar. Live Bihar पर हर रोज़ एक वरिष्ठ पत्रकार के साथ एक खास मुद्दे पर बातचीत तो होती ही है। तो आज हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार ज्ञान प्रकाश जी और बातचीत का मुद्दा है कि बिहार के डीजीपी RS Bhatti को अचानक केंद्रीय प्रतिनिधि प्रतिनियुक्ति पर भेजा गया है। इसके पीछे आखिर कारण क्या है? क्या विपक्षी पार्टियां जो लगातार ये आरोप लगा रही थीं कि बिहार में कानून व्यवस्था का राज खत्म हो गया है, सरकार का इकबाल खत्म हो गया है, क्या RS Bhatti जो तेज़ तर्रार आईपीएस रहे हैं और जिनसे अपराधी कांपते रहे हैं, क्या उनकी नहीं चली? क्या उनका इकबाल खत्म हो गया और इसलिए उनको बिहार से जाना पड़ा? इन सब सवालों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं ज्ञान प्रकाश जी। बहुत स्वागत आपका Live Bihar के इस कार्यक्रम में। सबसे पहले तो मेरा आपसे सवाल यही रहा कि ज्ञान ये RS Bhatti को आखिर यहाँ से क्यों जाना पड़ा?
देखिए, ये आए थे सीबीआई डेपुटेशन से, ख़त्म हो गया था उनका। सीबीआई में जॉइंट डायरेक्टर पॉलिसी था, बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट होता है सीबीआई में। वहाँ से जब उनका कंप्लीट हो गया तो यहाँ बीएमपी में आए और बीएमपी के बाद फिर इनका एलिवेशन हो गया, डीजीपी बन गए।
हम्म, हम्म, हम्म।
इनका फैमिली वगैरह वही रहती है। ये हमेशा चाह रहे थे कि दिल्ली में पोस्टिंग हो, तो उसी के कारण ये मौका मिला इनको।
अच्छा।
सीआईएसएफ में पोस्टिंग खाली हुआ, ये वहाँ चले गए। ऐसा कोई कारण नहीं कि पॉलिटिकल कारण या प्रेशर, ऐसा कुछ नहीं था।
ये तो बिहार में जो अभी हाल के दिनों में अपराध बहुत बढ़ गए, खासतौर पर बालू माफिया के सामने सरकार फेल दिख रही है। उसके अलावा एजुकेशन माफिया, वो मैंने क्वेश्चन पेपर लीक, हर परीक्षाओं में पेपर लीक, इसके अलावा अनेक शराब माफिया भी, इन सबके आगे नतमस्तक हो गए भाटिया। आपको लगता है ये RS Bhatti?
देखिए, बिहार का जो सिचुएशन है, यहाँ पे जो थाना लेवल पे है वो शराब के अलावा वो लोग कुछ देखता नहीं, क्राइम का मतलब नहीं है, एफआईआर पे पैसा लेगा।
हम्म,
कोई डीजीपी रोक नहीं सकता है इसको, कोई भी डीजीपी आ जाए इसको, इस स्टेट को रोक नहीं सकता कि क्राइम लॉ एंड ऑर्डर ठीक कर दे एकदम।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म,
2005 में ठीक हुआ था, आर्म्स एक्ट में थोड़ा सा बढ़ावा हुआ, जो भी रिवॉल्वर लेके घूमते थे उसको अरेस्टिंग वगैरह हुआ उस पर काफ़ी ज़ोरों से, हाई कोर्ट से भी वो मॉनिटर किया गया, सब कुछ हुआ।
हम्म, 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 हम्म,
उसके बाद कुछ ऐसा हुआ नहीं, कोई डीजीपी आया नहीं वैसे।
हम्म, हम्म। तो आपको लगता है इसके पीछे कारण क्या है?
कारण क्या है, पॉलिटिकल प्रेशर रहता है, ये रहता है आपका। शराब ही मेन मुद्दा हो गया आजकल पुलिस के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
शराब नहीं पकड़ाएगा तो पुलिस सस्पेंड हो जाएगा, कुछ ना कुछ करना है उसको।
हम्म।
और शराब में पैसा मिल रहा है थाना को,
हम्म।
तो प्रायोरिटी हो गया ना थाना का।
हम्म।
थाना लेवल नहीं जब सुधरेगा तो फिर ऊपर क्या सुधरेगा, वही बात है।
हम्म। देखिए, वरिष्ठ पत्रकार ज्ञान प्रकाश जी कह रहे हैं कि बिहार में पुलिस के सामने एकमात्र काम रह गया है शराब को पकड़ना, और इसके पीछे माने जो छोटे-मोटे जो कारोबारी हैं और जो एक दो पौआ शराब पीकर जो गरीब लोग हैं वो पकड़े जाते हैं, उनसे पैसे ऐंठे जाते हैं और जेल में सड़ते रहते हैं, उन पे कोई कार्रवाई नहीं हो पाती आगे तक। ये एक ऐसा नेक्सस है जिसको पुलिस और सरकार तोड़ नहीं पा रही है। हम आपको ये बताते चलें कि ये RS Bhatti वही RS Bhatti हैं जब ये अजीत सरकार की हत्या हो गई पूर्णिया में एक बहुत पॉपुलर लीडर की, उसके बाद लॉ एंड ऑर्डर जो है वो बिगड़ता चला गया वहाँ पर, तो तत्कालीन मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव ने RS Bhatti को अपने हेलीकॉप्टर में बैठाया और पूर्णिया पहुँच गए थे और वहाँ पर उन्होंने अपनी सभा में ऐलान किया कि पूर्णिया के एसपी RS Bhatti होंगे। ये ऐसे RS Bhatti जो अपराध पर नकेल कसने के लिए सबसे ज़्यादा चर्चित रहे हैं, आखिर क्या हुआ कि बिहार में उनकी नहीं चली? ये मेरा आपसे सवाल है।
देखिए, पटना में जब एएसपी थे, वो बाढ़ के एएसपी थे, वहाँ पे अनंत सिंह ऐसे लोगों को शांत किया हुआ था इन्होंने, काफ़ी टफ थे।
हम्म, हम्म।
फिर यहाँ सिटी एसपी हुए 94 95 में, तभी ठीक था, उस समय सीनियर एसपी वगैरह ठीक था, पॉलिटिकल माहौल ऐसा था नहीं। हाँ, जब लालू यादव की बात तो गड़बड़ाया ही था पॉलिटिकल वाला, लेकिन ठीक ठाक इनका टेन्योर रहा था। फिर ये कहाँ गए कुछ पता हमें नहीं है, बाद में जो दिल्ली चले गए, वो से एसपी सीबीआई रहे फिर वहाँ पे, और फिर उधर ही रहे, जेडी सीबीआई हुए, फिर यही रहा उनका।
हम्म,
ज़्यादा इस बार बिहार में उसका फिर बाद में फंक्शनिंग हुआ नहीं।
हम्म,
टफ शुरू में बहुत टफ थे, नो डाउट।
हम्म, जी, हम्म, हम्म। तो, जी हाँ।
बाद में लोग समझने, डायनेमिक्स समझने लगता है ना, पॉलिटिकल डायनेमिक्स क्या है, तो फिर उसी समय उसी तरह से लोग ढलना चाहता, ढलने लगा।
हम्म, हम्म, हाँ, माने ये है कि कोई राजनीतिक दबाव डीजी लेवल पर भी रहता है।
यही रहता ही है, हमेशा रहा है, रहता ही है।
हम्म, हम्म।
कोई कोई डीजीपी इनकार कर दे कि नहीं ऐसा नहीं रहा, चीफ मिनिस्टर की बात नहीं मानेंगे, फलाना की बात नहीं मानेंगे, ऐसा होता नहीं है।
आप मानते हैं कि बिहार में 2025 में चुनाव होने वाले हैं और चुनाव में पुलिस प्रशासन को अपने हिसाब से डील करने के लिए सरकार जो है नया बदलाव चाहती है, आपको लग रहा है कि इसके कारण इनको हटाया गया यहाँ से?
नहीं नहीं, उसका कोई कारण नहीं है। इनका फैमिली रहती है हमेशा, इनका लाइकिंग था, दिल्ली में पोस्टिंग चाहते थे।
हम्म,
यहाँ पे उसका खाली हुआ, थोड़ा स्टॉप गैप था तो डीजीपी बन गए, लेकिन हमेशा लुकआउट में रहते थे कि हमारा दिल्ली में कोई पोस्टिंग हो तो हम चले यहाँ से।
हम्म, हम्म,
कोई पॉलिटिकल कोई प्रेशर नहीं था, कोई कंसिडरेशन नहीं था। इलेक्शन अभी एक साल दूर है, तो उसका कोई प्रेशर नहीं था।
तो अब क्या लगता है आपको, अब तो लाइन में पिछले बार भी जब ये तीसरे नंबर पर थे जो नीतीश कुमार ने अपने पसंद से इनको ले आए, अब अब तो आलोक राज एक नाम है, शोभा आहोतकर हैं और ये एक और नाम आता है विनय कुमार का। आपको लगता है कि इनमें से कोई होगा या कोई दूसरा नाम आएगा?
तीनों अच्छे अफसर हैं। आलोक राज का बढ़िया सीआरपीएफ में रहे हुए, बड़ा नंदीग्राम में बहुत अच्छा काम किया है, हुआ हुआ है जिस समय डिस्टर्बेंस हुआ था नंदीग्राम में आलोक राज, तो वो ठीक था। बाकी अब बहुत लोग होते हैं प्लेइंग टू द गैलरी खेलते हैं।
हम्म, हम्म।
विनय कुमार भी अच्छे अफसर है, नो डाउट, लेकिन फील्ड में हमारा हमको पता नहीं है।
जी, लेकिन अपने खास अंदाज के लिए शोभा आहोतकर भी जानी जाती है।
हाँ, स्वभाव आटकर भी है, अच्छे अफसर है, फील्ड में अच्छे अफसर रही हैं, नो डाउट।
जी जी जी। तो ये आ, ये तीन नाम तो अभी जो चर्चा में तो यही है कि ये एक नंबर पर विनय कुमार जी हैं, माने सब आलोक राज हाँ, पिछले बार भी तो उन्हीं का नाम था।
एक नाम है आलोक राज होंगे, एटी नाइन बैच के आलोक राज है, नाइन्टी में शोभा आहोतकर है, नाइन्टी वन में विनय कुमार है।
जी। हम्म, हम्म। अच्छा, तो इन तीनों में से कोई एक हो सकता है। आपको आ, अगर आपको अगर चुनना होता तो आप इसमें से किसको चुनते?
सीनियरिटी बेसिस पे तो आलोक राज सीनियर मोस्ट है तीनों में।
हम्म, हम्म,
अब सरकार किसको चाहती है, किसी दो ऑप्शंस चाहती है, यूपीएससी नाम भेजती है, उसी में से किसी को लेना होगा तो यूपीएससी भेजना भेजती है सरकार नाम।
हम्म, हम्म, हम्म। चलते चलते मेरा आपसे ये सवाल रहेगा कि बिहार में विधि व्यवस्था की हालत इतनी बिगड़ी हुई क्यों रहती है?
वही कारण है, इस शराब माफिया रहा, फिर पॉलिटिकल रहा, कभी 2005 के पहले भी बहुत बुरा हाल था, किडनैपिंग वगैरह था, ये सब रैंसम बढ़ा हुआ था, कोई सुधार पाया क्या आज तक?
हम्म, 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 हम्म।
कोई नहीं सुधार पाएगा,
इसके पीछे राजनीतिक कारण ज्यादा है।
ज़्यादा रहता है।
आप क्या मानते हैं, माने क्या क्या कारण हो सकते हैं?
अब उसको डिटेल आउट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, <laughs> बहुत कुछ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
जी हाँ हाँ। तो आप तो ये तो मानते हैं कि बिहार में अभी जो हालात हैं वो विधि व्यवस्था का जो हाल है वो ठीक नहीं है, तो RS Bhatti जैसे तेज तर्रार ऑफिसर अगर नहीं चल पाए या नहीं काम नहीं कर पाए कुछ, तो क्या आगे हो पाएगा कुछ? हो पाएगा कुछ?
हाँ, होगा क्यों नहीं, किसी के नहीं रहने से कोई काम रुकता है ऐसा तो होता नहीं है, कोई ना कोई आएगा, कोई संभालेगा ही।
हम्म, हम्म, हम्म। तो चलिए, ये थी हमारी बातचीत। हमारे वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं और इनके साथ हम लोग हम लोगों ने जो बातचीत की उसमें ये तो बात निकल कर आई कि राजनीतिक दबाव के कारण भी पुलिस के उच्च अधिकारी, खास तौर पर डीजीपी जैसा पद भी है, राजनीतिक दबाव में रहता है और सरकार के आदेश के अनुसार ही और सरकार के मन के अनुसार ही उनको भी काम करना पड़ता है। यही कारण रहा कि RS Bhatti जैसे तेज तर्रार ये डीजीपी यहाँ पर नहीं चल पाए और आखिरकार उनको केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाना पड़ा। हालांकि ज्ञान प्रकाश जी ये कह रहे हैं कि वो पहले से वो जाना चाह रहे थे, उनका परिवार चूँकि दिल्ली में, वो हम आपको ये बताते चलें कि वो चंडीगढ़ के रहने वाले हैं और दिल्ली में उनका परिवार रहता है। खास तौर पर ईमानदार और इसके अलावा उनकी अपनी कोई संपत्ति नहीं है, माने घर की जो पुश्तैनी संपत्ति है वही उनकी संपत्ति है और इसके अलावा उन्होंने कोई धन अर्जन नहीं किया है। तो एक साफ साफ सुथरी छवि उनकी रही है और एक जाने माने तेज़ तर्रार आईपीएस के रूप में उनको इस राज्य ने जाना है, पहचाना है। लेकिन आखिरकार जब उस समय जब बिहार में विधि व्यवस्था को लेकर, कानून व्यवस्था को लेकर सरकार पर प्रश्न उठ रहे थे, ऐसे समय में RS Bhatti जैसे तेज तर्रार ऑफिसर के जाने पर सवाल तो उठ ही रहे हैं। हमारी नज़र रहेगी इस पर और क्या कुछ सवाल उठ रहे हैं, सरकार पर किस तरह के प्रश्न लग रहे हैं और नए डीजीपी जो आएंगे क्या बिहार में विधि व्यवस्था को काम कर पाएंगे, ये देखना दिलचस्प होगा। तो ऐसे ही सवालों से जुड़े रहिए आप भी और इस तरह का कार्यक्रम देखने के लिए हर रोज़ देखते रहिए Live Bihar. हमारी ये बातचीत आपको कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइए। अपने कमेंट बॉक्स में जाइए, अपना कमेंट लिखकर हमें बताइए कि हमारी बातचीत आपको कैसी लगती है और देखते रहिए।